Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Tazmeen Pathan, your science educator for class 9th and for class 10th. तो जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास 9th और क्लास 10th की science, वो भी फुल कंप्लीट डिटेल्ड कोर्स के साथ, जिसमें आपको मिलेंगे डेली प्रैक्टिस पेपर्स। और स्टूडेंट्स, अगर आप लोग CBSE board से आते हैं तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं KG से लेके क्लास 12 तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं, जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं 6 से लेके क्लास 12 तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आपको e books and e notes चाहिए, उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उसको वहां से ईजिली भी अवेल कर सकते हैं। सो भाई, विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं retardation. retardation क्या होता है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा टाइम दीजिए और आपको मैं retardation अभी चमकाती हूँ। देखो, basically in the previous session we have studied what is acceleration. ये चीज़ तो पता ही है। यस मैम, वो चीज़ तो हमें अच्छे से पता है कि हमने प्रीवियस सेशन में आपने हमें ये बहुत अच्छे से सिखा दिया है कि acceleration क्या होता है। तो स्टूडेंट्स, acceleration क्या होता है? acceleration होता है ma'am change in velocity with respect to the time. यही चीज़ सिखाई थी ना आपने कि acceleration होता है change in velocity with respect to its time, ये होता है acceleration. अब हम इस acceleration को रिप्रेजेंट करते हैं मैम ए से। अब चेंज को कैसे दिखाएंगे? चेंज को हम दिखाते हैं किससे? फाइनल वेलोसिटी में से इनिशियल वेलोसिटी को माइनस करके। रुको जरा, अब इसको जरा मैं हटाती हूँ, या इसको मैं इसे रिप्रेजेंट करती हूँ। तो is equals to final velocity minus initial velocity by time. तो acceleration is all about v minus u upon t, v minus u upon t। V क्या है ma'am? V is the final velocity and u क्या है? U is the initial velocity. It means कि मैम मान लीजिए शुरू में अगर मान लो मुझे एक, मैं आपको एक प्रॉब्लम देती हूँ, ठीक है। प्रॉब्लम क्या है, मैं एक केस देती हूँ कि एक कोई गाड़ी थी, वो गाड़ी चली तो उसका जो v था, मतलब कि उसका, मतलब पहले तो उसका u लिखेंगे ना हम लोग, अभी क्लियर हो जाता ऑल। पहले हम लोग उसका u लिखेंगे तो मान लीजिए उसका जो इनिशियल वेलोसिटी था वो कुछ 50 किलोमीटर पर आवर था। ओके यस मैम, ये उसका यू था 50 किलोमीटर पर आवर। फिर अगर हम लोग बात करने लगे वी की, तो मैम हमने देखा उसके वी में चेंज आ गया, उसकी फाइनल वेलोसिटी हो गई कम से कम 80 किलोमीटर पर आवर। अब आप मैम हमें acceleration कैलकुलेट करके दिखाइए, और ये जो आपका हुआ है और टाइम लगा यहाँ पर आपको कितना टाइम आपको लगा 2 आवर, कितना 2 आवर। तो इसके हेल्प से आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं acceleration कैसे मैम, बहुत इजी है। Acceleration is equals to v minus u, v कितना था हमें 80 गिवन था, माइनस you कितना था 50, मतलब कितना चेंज आया वहीं से acceleration पता चलेगा। और टाइम टेकन क्या है 2 आवर, 2 our में हुआ है काम। तो हमने देखा कि 80 माइनस 50 करेंगे हम लोग, तो यहां से आपका निकल के आएगा 30/2, तो it means क्या आ जाएगा आपका 15 किलोमीटर पर आवर स्क्वायर। तो मतलब acceleration में कितना चेंज आया है 15 kilometre per hour square change आया है। तो इस तरीके से आपका acceleration निकल कर आएगा। Done, yes ma'am. अब एक बात बताओ, जरूरी है ये स्पीड बढ़े? खुद सोचो, क्या जरूरी है कि स्पीड हमेशा बढ़े गाड़ी की? नहीं मैम, acceleration कम भी हो सकता है। ऐसा हो कि वेलोसिटी बढ़े और फिर कम हो जाए, वेलोसिटी बढ़े और फिर कम हो जाए। मैम जब वेलोसिटी बढ़ी तो acceleration बढ़ा, अब वेलोसिटी कम हुई तो acceleration भी कम, क्योंकि आपने तो बता रखा है, आपने तो बताया ना वेलोसिटी और acceleration का रिलेशन है आपस में। If acceleration increases, मतलब if velocity increases then acceleration increases, if acceleration मतलब velocity decreases then acceleration will also decreases. होना तो यही चाहिए, अब हम तो यही मानते हैं, होना तो ऐसा ही चाहिए। आप इमेजिन करो कि ऐसा हुआ कि आपका acceleration आया 15 किलोमीटर पर आवर, तो मतलब यहाँ पर तो हमने देखा कि मैम वेलोसिटी बढ़ रही थी, पहले 50 थी फिर 80 हो गई, तो मैम वेलोसिटी बढ़ी यहाँ पे। तो अगर मैम वेलोसिटी बढ़ेगी तो आपका acceleration बढ़ेगा, और अगर आपका वेलोसिटी और acceleration बढ़ेगा तो आपका ग्राफ भी कैसा आएगा, ऐसा आएगा। कैसा आएगा? कुछ ऐसा आएगा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ, क्योंकि मैम वेलोसिटी और टाइम के रिस्पेक्ट में तो acceleration आता है ना। तो if velocity increases then acceleration will also increases, but जरूरी थोड़ी है ऐसा हमेशा हो, जरूरी तो नहीं है ऐसा हमेशा हो। तो मैम और कैसा हो सकता है, मतलब एक केस आप और क्या बताना चाहती हैं? मैं ये भी तो बताना चाहती हूँ कि जरूरी है कि एक बार वेलोसिटी बढ़ी बट मान लो बाद में वो गाड़ी रुक गई, या फिर ऐसा हुआ कि उसको ट्रैफिक की वजह से कम करनी पड़ी अपनी स्पीड, तो वेलोसिटी कम। तो मैं हमेशा acceleration ज़्यादा हो ज़रूरी नहीं, कभी कभी acceleration कम भी आएगा, हाँ कभी कभी acceleration डिक्रीज भी होगा। समझ गए? समझे नहीं समझे? अब वो जो डिक्रीज है ना इन acceleration, वही है retardation. सब्र करो, सब समझ में आएगा। रुको जरा, आओ जरा यहाँ पे मेरे साथ पहले।
तो भाई acceleration takes place when velocity of body changes. अब वो चेंज जो है वो हमेशा इंक्रीज थोड़ी होगा, वो चेंज डिक्रीज भी तो हो सकता है। मतलब वो जो वेलोसिटी का चेंज है जरूरी है वो हमेशा बढ़े? नहीं मैम, वो वेलोसिटी का चेंज कम भी तो हो सकता है ना, वो डिक्रीज भी तो हो सकता है। सही बोल रही हूँ नहीं बोल रही हूँ मैं? Yes ma'am. तो the velocity of a body may increases और डिक्रीजेस, वही बोला मैंने आपको कि जो वेलोसिटी है उस बॉडी की स्टूडेंट्स वो डिक्रीज और इंक्रीज दोनों हो सकती है। क्या? डिक्रीज और इंक्रीज वो दोनों हो सकती है। Accordingly the acceleration is of two type. उसी के बेसिस पर acceleration दो टाइप का होता है, positive acceleration और negative acceleration. अभी जो पीछे एग्जाम्पल दिखाया मैंने, तो वहां पर वेलोसिटी बढ़ रही थी, सुन रहे हो मेरी बात? वहां पर अभी जो ये मैंने आपको सिचुएशन यहाँ पर दिखाई है पूरी की पूरी, यहाँ पर हमने देखा मैम कि यहाँ पे वेलोसिटी बढ़ रही थी तो acceleration बढ़ रहा था। It means कि मैम ये वाला होगा आपका positive acceleration. क्या होगा स्टूडेंट्स? ये होगा आपका positive acceleration. But in case कि अगर आपकी वेलोसिटी घट गई, चलो स्क्रीनशॉट ले लो इसका। अब मैंने क्या बोला, इन केस कि अगर आपकी वेलोसिटी घट गई, अगर आपकी वेलोसिटी डिक्रीज हो गई, तो मैम उस केस में acceleration is basically dependent on किस पे, वेलोसिटी पे डिपेंड कर रहा है। तो अगर वेलोसिटी कम हो रही है मैम, तो यहाँ पर आपका acceleration भी तो कम होगा, और इसकी वजह से आपका acceleration आएगा नेगेटिव। क्या आएगा आपका? Negative acceleration आएगा। या फिर हम इसी negative acceleration को बोलते हैं retardation. क्या बोलते हैं हम इसी को? retardation. तो retardation समझ में आया तुम लोग को क्या है? मैम थोड़ा थोड़ा आ रहा है, अभी आ जाएगा जब तक आप बताएंगी हमें पूरा। बिल्कुल आओ जरा देखो, तो यहाँ पर देखो, तो उसी के बेसिस पर वेलोसिटी बढ़ रही है तो पॉजिटिव होगा acceleration, वेलोसिटी घट रही है तो आपका नेगेटिव होगा acceleration. If the velocity of body increases, अगर किसी बॉडी की वेलोसिटी बढ़ रही है, जैसे मान लो पहले 50 थी फिर वो 80 हो गई, तो मैम यहाँ पर आपकी वेलोसिटी बढ़ रही है तो acceleration is positive. तो इस केस में आपका स्टूडेंट्स acceleration कैसा होगा? पॉजिटिव होगा। तो अगर आपको कहीं पर acceleration के आगे पॉजिटिव साइन लगा हुआ नजर आएगा तो आप समझ जाएगा वहां पर आपका वेलोसिटी बढ़ रही थी, इसलिए आपका acceleration पॉजिटिव आया। And if the velocity of body decreases, और अगर वेलोसिटी घट रही है, वेलोसिटी बढ़ रही थी, जैसे मान लो पहले 50 थी अब मान लो 30 हो गई, तो ऐसे केस में आपका acceleration आएगा नेगेटिव। क्या आएगा? नेगेटिव आएगा। कैसा आएगा स्टूडेंट्स? नेगेटिव आएगा, and the acceleration is negative. Please इस चीज को अपने दिमाग में रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। Usually most people use the word acceleration in those case. अब देखो ज्यादातर लोग ना acceleration वर्ड को हमेशा यूज करते हैं जब वेलोसिटी बढ़ती है।
क्योंकि जब वेलोसिटी घटेगी तो हम acceleration वर्ड को ना यूज करके हम वहां पर यूज करते हैं retardation. क्या यूज करते हैं स्टूडेंट्स? retardation. तो retardation एंड जो acceleration है वो बेसिकली आपके क्या है, वो अपोजिट है, वो नेगेटिव एंड पॉजिटिव का सीन है। एक में वेलोसिटी बढ़ रही होती है एंड एक में वेलोसिटी घट रही होती है, समझे? Where the velocity of bodies increases and whereas decreases in the velocity of a body or slowing down is known as retardation. So if the velocity is increases, अगर आपका वेलोसिटी बढ़ रहा है तो ये आपका acceleration है, मतलब आप इसके लिए acceleration वर्ड का इस्तेमाल कर लेते हैं। And if the velocity is decreasing तो ये आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ये हो जाएगा आपका retardation. क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका retardation एंड ये आपका नेगेटिव साइन से रिप्रेजेंट किया जाएगा because ये होता है negative acceleration. क्या होता है स्टूडेंट्स, ये आपका, ये होता है आपका negative acceleration, समझे? इसको हम डिक्लेरेशन भी बोलते हैं स्टूडेंट्स और negative acceleration भी बोलते हैं। डिक्लेरेशन वो ये ना, घट रही है कोई चीज। अब a body is said to be retarded if its velocity is decreasing. अब आप किसी बॉडी को कब बोलोगे, मतलब आप किसी बॉडी को बोलोगे कि वो रिटार्डेड है, तो वो रिटार्डेड है कब? जब उसकी वेलोसिटी कम हो रही है। तो फॉर एग्जाम्पल, अब मान लो कि एग्जाम्पल लेते हैं, a train is retarded when it slows down and approaching. अच्छा देखो कितना मस्त एग्जाम्पल उठाया यहाँ पे। मान लो एक ट्रेन थी, वो अपने स्टेशन से चली। अब वो जब चली तो वो जब उसने स्टेशन को छोड़ा, प्लेटफॉर्म को छोड़ा, तो बेसिकली उसकी स्पीड बहुत तेज हो गई होगी, फॉर श्योर स्पीड बहुत तेज हो गई होगी मैम। अब वो चल रही है, चल रही है, चल रही है। अब मान लो उसको नेक्स्ट स्टॉप उसका आ चुका है, क्या उसका नेक्स्ट स्टॉप आ चुका है। अब जब उसका नेक्स्ट स्टॉप आ चुका है स्टूडेंट्स, तो वहां पे क्या होगा, ये थोड़ी वो मैडम 100 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रही थी, वो ऐसी मतलब एकदम से ब्रेक मारा, पूरी ट्रेन उड़ के आ गए, ऐसा नहीं होता ना। क्या होता है, स्पीड को स्लो डाउन करना पड़ता है। तो वहां पर हम क्या देखते हैं, वहां पे वेलोसिटी पहले ज्यादा थी, मान लो वेलोसिटी थी 100 किलोमीटर पर आवर वाली, हाँ मतलब कि एक घंटे में 100 किलोमीटर कवर कर रही है ये, तो अगर 100 किलोमीटर पर आवर वाली वेलोसिटी थी, अब मान लो कोई नेक्स्ट स्टॉप आ गया, तो अगर जब नेक्स्ट स्टॉप आ चुका है तो भाई इतनी स्पीड से थोड़ी गाड़ी रोकेगा वो, धीरे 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 ग्रेजुअली आपकी जो वेलोसिटी है वो कम करी जाएगी। तो it means कि यहाँ पे जो आपकी वेलोसिटी होगी स्टूडेंट्स वो डिक्रीज होगी, वेलोसिटी आपकी डिक्रीज होगी। अब जब आपकी वेलोसिटी डिक्रीज होगी स्टूडेंट्स, तो वेलोसिटी डिक्रीज होने की वजह से अब आपका वो acceleration नहीं बोलोगे आप उसको, अब आप बोलोगे retardation. क्या बोलोगे स्टूडेंट्स वहां पे? retardation या फिर negative acceleration, अपोजिट। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे इसको? retardation बोलेंगे। क्या बोलेंगे स्टूडेंट्स, हम इसको बोलेंगे retardation. तो ये जो ट्रेन वाला एग्जाम्पल है बहुत अच्छा एग्जाम्पल है किसको समझने के लिए, retardation को समझने के लिए, कि जब मैम वेलोसिटी, जब ट्रेन प्लेटफॉर्म से छूटी तो उस टाइम पर उसकी स्पीड बहुत ज्यादा थी, बट जब वो किसी नेक्स्ट स्टेशन पर अप्रोच मतलब पहुंचने वाली थी, उस नेक्स्ट स्टेशन को अप्रोच करने वाली थी, तो बेसिकली हमने क्या चीज नोटिस करी कि उसकी जो वेलोसिटी थी वो अब कम हो रही है। क्या हो रही है स्टूडेंट्स? अब वो कम हो रही है। तो मतलब कि मैम वेलोसिटी घट रही है, तो अगर वेलोसिटी घट रही है तो आपका acceleration retardation में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब कि negative acceleration हो रहा है वहां पर। तो अगर आपके दिमाग में ये ट्रेन वाला एग्जाम्पल बैठ गया तो मैं गारंटी देती हूँ retardation कभी नहीं भूलोगे। एग्जाम्पल्स को माइंड में रखा करो। तो for example a train is retarded when it slows down on approaching a station because its velocity decreases. समझ में आया? पहले इतना उतारो जो भी मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। अब देखो, retardation is measured in the same way as acceleration. अब retardation जो होता है स्टूडेंट्स वो आपका ऐसे ही कैलकुलेट होता है जैसे acceleration कैलकुलेट होता है, बस डिफरेंस क्या होता है? डिफरेंस होता है कि आपका acceleration पॉजिटिव होता है और आपका retardation Negative होता है। क्या होता है स्टूडेंट्स? आपका retardation Negative होता है। Is equal to formula same ही रहेगा। फॉर्मूला क्या रहेगा? A is equals to V minus U by T। Formula आपका यही रहने वाला है, बस होगा क्या यहाँ पे आपका retardation Negative आएगा, acceleration Negative आएगा। It means खुद सोचो क्यों आएगा Negative, दिमाग लगाओ थोड़ा सा, क्यों आएगा Negative? क्योंकि मैम यहाँ पर इनिशियल वैल्यू ज्यादा होगी फाइनल वैल्यू से, समझ रहे हो? मान लो जो ट्रेन थी वो 100 किलोमीटर प्रति घंटे की उससे आ रही थी वेलोसिटी, मतलब उसकी वेलोसिटी कितनी थी? 100 किलोमीटर पर आवर, ये उसकी वेलोसिटी थी। डन, यस मैम, ये थी उसकी इनिशियल, मतलब ये यू था। बट मान लो v उसका हो गया 80 किलोमीटर पर आवर। अब acceleration निकालो जरा, और ये काम हुआ मान लो कितना इसमें टाइम लगा आपका 2 आवर, मान लो इतना कुछ, मतलब टाइम मैंने जो भी मान लिया मैंने। तो अगर इसको निकालेंगे तो v इसका कितना है 80 और माइनस 100 अपॉन 2। अब खुद सोचो ना, 80 में से तो 100 माइनस नहीं करोगे, करोगे तो 100 में से 80, बट 100 बड़ा है और जिसके जो वैल्यू बड़ी होती है मैथ्स में उसके आगे जो साइन होता है हम वही कंसिडर करते हैं। तो मैम हम यहाँ पर क्या देखेंगे कि यहाँ पे होगा आपका -20/2, तो मतलब कितना आएगा -10 किलोमीटर पर आवर स्क्वायर का retardation आएगा। तो acceleration अगर आपका Negative आ रहा है it means कि उस क्वेश्चन में मैम retardation हो रहा है। क्या retardation हो रहा है? अगर तुमने वेलोसिटी पकड़ ली, मैं गारंटी देती हूँ retardation गलत हो जाए तो बात है, हो ही नहीं सकता। अगर तुमने वेलोसिटी पकड़ ली सही से, इनिशियल और फाइनल वाली, क्वेश्चन ही गलत नहीं हो सकता भाई, ये कॉन्सेप्ट ही बिल्कुल क्लियर है, कुछ ऐसा है ही नहीं। तो retardation is actually acceleration with the negative sign. तो retardation होता है acceleration है, बस Negative साइन के साथ। क्या? Negative साइन के साथ। इस पॉइंट को मत भूलना। Here is one example, एक और एग्जांपल लेते हैं। वह ना कार, पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये मैंने अपनी तरफ से बताया था। चलो अब इस वाले को पढ़ लेते हैं। When a car driver travelling at an initial velocity of 10 meter per second, okay, ये बोल रहे हैं कार ड्राइवर है स्टूडेंट्स, तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी 10 मीटर पर सेकंड थी। तो इनिशियल वेलोसिटी क्या होती है आपकी? U।
10 metre per second. Applies brakes and bring the car to rest in 5 seconds. और उसने बोला कि भैया हम ब्रेक लगाएंगे, 5 सेकंड बाद गाड़ी को चलाएंगे। Final velocity become zero, final velocity होगी बिल्कुल जीरो, तो v हो गया आपका 0 मीटर पर सेकंड। ब्रेक लगा दिया, वो रेस्ट पे पहुंच गया कि भैया कुछ करना ही नहीं है, बैठना आराम से। तो इस केस में अगर मैं आपसे बोलूँ acceleration निकालना जरा गाड़ी का, तो अब acceleration निकालो, तो acceleration का फॉर्मूला क्या होता है, v minus u upon t। कुछ नहीं करना, एज it is formula उठाओ और चेप दो और वैल्यूज डालो। v क्या है 0, माइनस u है 10 अपॉन t कितना है 5। तो यहां पर हम क्या देखेंगे, हम यहाँ पे क्या देखेंगे, -10 अपॉन 5 ही आएगा, क्योंकि 10 वैल्यू बड़ी है ना, उसके आगे नेगेटिव साइन है, तो इसका मतलब मैम ये आएगा -10 अपॉन 5। तो वैल्यू कितनी आएगी आपकी -2, कितनी आ जाएगी स्टूडेंट्स आपकी -2 आ जाएगी। तो इसका मतलब -2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो ये होगा आपका क्या acceleration, मतलब कि retardation है इतना। समझ गए कि नहीं समझ गए? मतलब गाड़ी कितनी उससे रुकी होगी पर सेकंड के हिसाब से, 2 मीटर इतना कुछ। समझ गए? पहले इसका स्क्रीनशॉट लो। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स आपको क्वेश्चन भी डील करने होंगे retardation के। तो acceleration is equals to a and a is what, यहाँ पे इनिशियल एंड फाइनल लिखा हुआ है, तो आपकी वैल्यू कितनी आएगी -2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो कार मतलब रुक जाएगी, और यहाँ पर जब आपकी कार रुकेगी तो वो जीरो वेलोसिटी रहेगी उसकी। समझ गए? Thus the acceleration of the car is -2 meter second square. It is negative in sign, but the negative acceleration is known as retardation. But negative acceleration को ही हम retardation बोलते हैं, तो आप बेसिकली इसको retardation भी बोल सकते हैं। So the car has a retardation of, तो कार का retardation कितना है 2 meter second square. It should be noted that the acceleration of -2 meter second square and retardation of are just the same. ये दोनों ही स्टूडेंट सेम होते हैं, और यहाँ पे साइन चेंज कर लेना आप लोग, यहाँ पे retardation is a negative sign. Done. समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को? समझ में आ गया? यस मैम समझ में आ गया। Negative value of acceleration shows that the velocity of body is decreasing. अब ये जो नेगेटिव वैल्यू है ना इस acceleration की, ये जो नेगेटिव वैल्यू है ये यही बताती है कि जो बॉडी है उसकी वेलोसिटी क्या हो रही है स्टूडेंट, उसकी वेलोसिटी कम हो रही है। क्या ये नेगेटिव साइन बताता है कि वेलोसिटी कम हो रही है, वेलोसिटी कम हो रही है, क्या हो रही है, वेलोसिटी कम हो रही है। और अगर वेलोसिटी कम हो रही है तो जो बॉडी है वो motion से रेस्टिंग स्टेट की तरफ जा रही है। इजी, आप क्लियर हो रहा है ना? यस मैम आप क्लियर हो रहा है। When a body is slow down, then the acceleration acting on it is in a direction opposite to that of the motion of the body. वही चीज बताया मैंने आपको कि जब आपकी बॉडी स्लो डाउन हो रही है तो acceleration कहां पर होगा, opposite to the direction of motion of the body.
Basically acceleration is in the direction of motion, but जब बॉडी आपकी स्लो डाउन हो रही है, मतलब कि retardation जब होगा तो अपोजिट होगा ना acceleration motion से, क्योंकि motion के अपोजिट ही तो रेस्टिंग स्टेट आएगी ना। तो क्या बोला मैम ने अभी कि जब retardation होगा तो बॉडी motion से रेस्ट की तरफ जा रही है। वही बात है, इसका वही मतलब है, बस घुमा के दी हुई है। Thus we can have acceleration in one direction and motion in another direction. तो इस केस में हम देखेंगे acceleration एक डायरेक्शन में, motion एक डायरेक्शन में, क्योंकि अब क्या होगा, अब बॉडी motion से रेस्टिंग स्टेट की तरफ जाएगी। समझ में आ रहा है वाला पॉइंट आप लोगों को? समझ में आ रहा है नहीं समझ में आ रहा है भाई? अब देखो ये वाली कुछ इमेजेस देखो, ये इमेजेस आपको बताएंगी acceleration मतलब retardation के कुछ एग्जांपल। जैसे देखो, a rocket accelerates as it lifts off from the ground. Okay, एक रॉकेट है स्टूडेंट्स, वो एक्सेलरेट कर गया, जब वो मतलब ऊपर गया होगा तो वेलोसिटी बड़ी होगी, तो इसका acceleration कैसा होगा, positive. The force needed for the lift off provided by the rocket engine by burning of fuel. Force कहाँ से मिलेगी वो फ्यूल वगैरह बर्न करने के लिए। फिर if the girl in this picture falls a long way without a parachute, अगर मान लो ये लड़की जो है, ये जो आपको दिख रही है विदाउट पैराशूट फॉल कर रही है, her motion is accelerated and she will hit the ground with the speed of about 50 metre and the speed of the fast racing car. अब ये हिट करेगी तो एक acceleration होगा। क्या होगा स्टूडेंट्स, एक acceleration होगा। Due to its special design to make air resistance as large as possible, a parachute decelerates as it fall down towards the ground. It has a negative acceleration. क्योंकि स्टूडेंट हम यहाँ पे क्या देखेंगे कि यहाँ पे आपका होगा negative acceleration, क्योंकि रेस्टिंग स्टेट में आ रहा है भाई motion से, अब समझ गए। By using parachute this man will land on the ground safely with a speed of about only 8 meter per second. तो ये क्या होगा, उसकी वेलोसिटी में क्या होगा स्टूडेंट, ये उसका retardation होगा। क्या होगा, ये उसका retardation होगा। अच्छा एक बात बताओ, मैंने तुम लोगों को acceleration का ग्राफ तो अच्छे से समझाया था, समझ में भी आया था तुम लोगों को कि मैम अगर acceleration हो रहा है तो आपका कैसे जाएगा, वो यूनिफॉर्म एंड नॉन यूनिफॉर्म वाला पढ़ाया था। तो बेसिकली अब अगर मैं तुमसे बोलूँ कि तुम retardation का ग्राफ बनाओ तो कैसे बनाओगे, सोचो कैसे बनाओगे, वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे बनाओगे। मैम हम ऐसे बनाएंगे, velocity time graph for the acceleration is, तो किसके लिए बनाओगे पहले तो ये देखो, बनाओगे तुम लोग वेलोसिटी और टाइम के लिए, वेलोसिटी और टाइम के लिए तुम लोग इस ग्राफ को बनाओगे। अब हम क्या देखेंगे स्टूडेंट्स, अब हम यहाँ पे ये चीज देखेंगे कि मान लो कुछ वेलोसिटी थी इसकी, यहाँ पर मान लो कुछ भी थी, कुछ भी वेलोसिटी थी इसकी पहले से। अब आपको retardation के लिए दिखाना है तो होगा इसका भी स्ट्रेट लाइन, बस डिफरेंस क्या होगा स्टूडेंट्स, डिफरेंस होगा कि वो स्ट्रेट लाइन ऐसे नीचे को होगा। तो ये ग्राफ होगा आपका retardation के लिए।
किसके लिए होगा स्टूडेंट्स? ये ग्राफ होगा आपका retardation के लिए। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे कि टाइम के साथ साथ, ध्यान से देखो, ऑब्जर्व करो इस ग्राफ को, टाइम के साथ साथ वेलोसिटी घट रही है, टाइम के साथ साथ वेलोसिटी घट रही है। और अगर acceleration का ग्राफ बनाऊं तो acceleration का ग्राफ कुछ ऐसा होगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगी आपकी वेलोसिटी और यहां पर हो जाएगा आपका टाइम। तो यहां पर क्या होगा कि आपकी यहां पर वेलोसिटी है तो वेलोसिटी बढ़ेगी टाइम के साथ, तो अगर वेलोसिटी बढ़ रही है टाइम के साथ तो मतलब कि ग्राफ आपका ऐसा रहेगा, स्ट्रेट लाइन। कैसे रहेगा? Straight line. तो ये ग्राफ किसका होगा स्टूडेंट? ये होगा आपका acceleration का। किसका होगा ये वाला ग्राफ? ये वाला ग्राफ होगा आपका acceleration का। समझ गए? तो मतलब मैम जो retardation का ग्राफ होता है उसके नीचे को होती है स्ट्रेट लाइन और acceleration के ऊपर को होती है। होता कैसा है आपका? ऐसा ही है, स्ट्रेट लाइन। समझ गए वाला पॉइंट या नहीं समझे? जल्दी से बता दो मुझे इसी बात को। अब ये यूनिफॉर्म के लिए है, यूनिफॉर्म acceleration के लिए, नॉन यूनिफॉर्म के लिए कर्वी हो जाएगा, उसको आप याद रखना। होगा स्ट्रेट लाइन ही दोनों का, होगा स्ट्रेट लाइन ही, इसका भी स्ट्रेट लाइन होगा, बस डिफरेंस क्या होगा कि उसमें जो आपका स्लोप होगा वो नीचे की तरफ होगा और इसमें इसका स्लोप ऐसे ऊपर की तरफ होगा, मतलब ऐसे सीधी होगी लाइन, बस इतना याद रखो। समझे नहीं समझे? समझ में आ गई वाली चीज आप लोगों को कि अगर ग्राफ बना लेंगे, अगर ग्राफ आ भी जाता है retardation का बनाने के लिए तो कुछ नहीं करना है, एज सेम एज acceleration, बस देख लेना यूनिफॉर्म acceleration है या नॉन यूनिफॉर्म है, क्योंकि यूनिफॉर्म retardation के लिए स्ट्रेट लाइन ही होगा, नॉन यूनिफॉर्म के लिए कैसा होगा, कर्वी होगा। बस इतना आप लोगों को माइंड में रखना है। क्या क्या रखना है माइंड में कि मैम यूनिफॉर्म retardation के लिए स्ट्रेट होगा और नॉन यूनिफॉर्म के लिए कर्व्ड होगा आपका। कैसा होगा स्टूडेंट्स? आपका कर्व्ड होगा। तो ये था आपका retardation वाला कॉन्सेप्ट। तो I hope आपको retardation अच्छे समझ में आ चुका है। तो मैम retardation बेसिकली क्या होता है? Acceleration with the negative sign when the velocity of the body decreases. समझ गए? यही है retardation और कुछ नहीं है। क्योंकि पॉजिटिव तो आप देखते हो हमेशा पॉजिटिव ही आपको लगता है, बट ऐसा नहीं होता। जब आपका वेलोसिटी कम होती है तो वहां पर होता है retardation. तो I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसका ग्राफ भी, और यहाँ पर आपको ये पूरी चीज अच्छे से समझ में आ गई होगी कि मैम अगर मैं एक बार इसको कर दूं यहीं पे तो क्या है आपका retardation. Retardation है आपका negative acceleration, negative acceleration because velocity decreases because velocity decreases. समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को कि वेलोसिटी क्या हो रही है स्टूडेंट्स, डिक्रीज हो रही है, and body moves towards rest. और बॉडी किस तरफ जा रही है स्टूडेंट्स, वो मूव कर रही है रेस्ट की तरफ, रेस्टिंग स्टेट की तरफ। retardation में बॉडी आपकी मूव कर रही होती है। तो याद रखना ये नेगेटिव साइन है, मतलब negative acceleration होता है आपका। तो इसी के साथ स्टूडेंट्स आपका retardation वाला कॉन्सेप्ट मैंने बहुत अच्छे से क्लियर करने की कोशिश करी है। अगर आपको ये सेशन पसंद आया होगा, देखो बहुत छोटा सा टॉपिक है बट इंपॉर्टेंट था, डिस्कस किया गया है इसलिए। और वापस एक और चीज़ बताना चाहती हूँ स्टूडेंट्स के magnet brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education. मतलब आप देख रहे हैं हमारी क्वालिटी डिलीवरी भी कि कितनी ज़्यादा अच्छी है। हम बहुत अच्छे से आपको कराने की कोशिश कर रहे हैं, पूरा का पूरा फुल्ली कंप्लीट ऑर्गेनाइज्ड कोर्स है ये। और स्टूडेंट्स अगर आप लोग cbse board से हैं तो हम आपको केजी से लेकर क्लास 12 तक की free of cost classes provide करा रहे हैं। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से हैं जैसे कि MP board, UP board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम आपको 6 से लेकर क्लास 12 तक की free of cost classes provide कराते हैं। और अगर आपको e books and e notes चाहिए उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उसको वहां से ले सकते हैं। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp, इन सब के थ्रू आप हमें फॉलो कर सकते हैं। और भाई अगर सेशन पसंद आया है तो जल्दी से लाइक कर दो और रेड हार्ट को ड्रॉप करना बिल्कुल भी मत भूलना। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन में ऐसी धमाकेदार, वहां पर भी एक कॉन्सेप्ट लेकर आऊंगी। तो जब तक बने रहेगा मेरे साथ magnet brains पर। Thank you so much.